समाजवादी पार्टी के मुख्या और पूर्व मुख्य मंत्री अकलेश यादव ने कनोज में कहा कि घोटालों में अपना देश आर्थिक संकर्ट में फस्ता जा रहा है उन्होंने कहा बेंकों में जमा गरीबों का पैसा अमीर लोग लेकर विदेश भाग रहे हैं उन्होंने कहा कनोज की सभा में ही प्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने कहा था कि नोडबंदी से गरीबों का फायदा होगा लेकिन हो एकदम उल्टा ही रहा है कन्नोच के गुर सहाय गंज में एक समारों में पहुँचे अकलेश यादों ने कहा कि किसानों का कर्ज तो माफ नहीं हुआ गरीब का पैसा यह राइस लोग जरूर घोट गए उन्होंने कहा पहले नीरव मोधी और फिर कानपूर के रोटो में के मालिक इस तरह घोटालों की चेन बन गई है पूर्व सीम ने कहा कि इन्वेस्टर मीट के पोस्ट्रों और बेनरों में लखनव आगरा एकस्प्रेसवे की फोटोचापी है अगर इस से प्रदेश में कुछ धन आ जाए तो वो कहने को तयार है कि समाजवादियों की ये एकस्प्रेसवे भाजपायों नहीं बनवाई है उन्होंने कहा भाजपा के पास कहने को कुछ नहीं है क्योंकि कुछ काम किया ही नहीं रोजगार की विवस्था नहीं कर पाए इसलिए नकल के नाम पर छात्रों लोगों शिक्षा में आगे बढ़ाने से रोग रहे हैं। इस दोरान अकलेश कन्नोस से अपने पुराने रिष्टे बताना नहीं भूले।